हर रोज़ एक ही तरह का नाश्ता खा के बोर हो गए हैं तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई एकदम डिफरेंट यूनिक नाश्ते की रेसिपी। आज हम इस नाश्ते को एकदम काफ़ी कम तेल में बनाएँगे और एकदम हेल्दी तरीके से बनाएँगे। तो फिर चलते हैं, बनाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज हम इस नाश्ते को बनाएँगे पोहा और सूजी से। उसके लिए एक कप पोहा लेंगे और साथ में एक कप सूजी लेंगे। क्वांटिटी सेम ही रखना है। अब इस पोहा और सूजी को हमें पीसना है। उसके लिए एक मिक्सी के जार में पोहा और सूजी को डाल देंगे और डाल के अच्छी तरह से पीस लेंगे। अभी पोहा और सूजी एकदम अच्छी तरह से पीस गया है। पीसने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं जाती है, आसानी से पीस जाता है। अब इस पोहा और सूजी को हम एक बॉल में निकाल लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच चावल का आटा। चावल का आटा डालने से ये नाश्ता क्रिस्पी बनेगा। अब इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में ही डाल देंगे दो चम्मच दही। दही खट्टा भी ले सकते हैं या फिर नॉर्मल जो दही रहता है वो भी ले सकते हैं, या फिर दही की जगह आप छाछ भी ले सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। अब ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो गई। अब इसमें पानी डाल के अच्छी तरह से घोल लेंगे। पोहा रहने के कारण इसमें पानी ज़्यादा लगता है। एक बार में यदि आप एक कप पानी डाल रहे हैं तो फिर से आपको पानी देना पड़ेगा, क्योंकि पानी सोखता है पोहा। अब इस घोल को दो मिनट तक अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिक्स करने से ये घोल एकदम अच्छा से लाइट हो जाएगा और लाइट होने के साथ साथ ये नाश्ता एकदम फ्लफी बन के रेडी होगा। अब ये घोल बन के रेडी हो गया। अब इसे साइड में रख देते हैं। अब चटपटा सा आलू का मसाला बनाएँगे। उसके लिए एक कुकर लेंगे और कुकर में दो पीस आलू को, कच्चा आलू को काट के डाल देंगे। अक्सर हम लोग उबला आलू का मसाला बनाते हैं, लेकिन आज मैं कच्चा आलू को इस तरह से कट करके डाल रही हूँ। अब इसमें डाल देंगे एक प्याज जिसको हमने लंबे में कट किया है। साथ में ही डाल देंगे दो से तीन कली लहसुन का। लहसुन का फ्लेवर यदि आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ अदरक। अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो हरी मिर्ची। अब इसमें मैं ले रही हूँ आधा कटोरी मटर। यहाँ पे मैं फ्रोज़न मटर ली हूँ, यदि आपके पास फ्रेश मटर है तो फ्रेश मटर भी ले सकते हैं। अब सारी सब्जी को गलने के लिए डाल देते हैं नमक अपने स्वाद के अनुसार। साथ में ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसमें मैं डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, आधा कप के करीब पानी डालना है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि आलू छिला हुआ है तो आधा कप पानी में आसानी से ही आलू अच्छी तरह से उबल जाएगा। बस अब दो सीटी लगा लेना है हाई फ्लेम में। अब दो सीटी हो गया है, दो सीटी में आलू पूरी अच्छी तरह से उबल गया है। अब इस आलू को हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। आप एक बार इस तरीके से आलू का मसाला बना के देखिएगा, देखिएगा कितना ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। यदि आप आलू का पराठा बना रहे हैं तो भी आप ये मसाला बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। बस अब इस तरह से हमें आलू को मैश कर लेना है। आप किसी भी चीज़ से मैश कर सकते हैं। आलू इतना ज़्यादा सॉफ्ट है कि स्पैचुला से ही आसानी से मैश हो जा रहा है।
अब ये आलू का भरता बन गया, पूरा अच्छे से आलू मैश हो गया। अब इसमें थोड़ा सा डाल देते हैं धनिया पत्ती, जिसको हमने छोटे में कट कर लिया है। साथ में ही डाल देते हैं तीखा के लिए और कलर के लिए, दोनों के लिए लाल मिर्ची पाउडर। अब इसमें लास्ट में डालना है एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला पाउडर ज़रूर से डालें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है मसाला में। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब एकदम चटपटा मसालेदार आलू का मसाला बनके रेडी हो गया। अब इस आलू के मसाले को हमें क्या करना है, एक बड़े साइज़ का लोई बनाना है इस तरह से। बस हाथ में लें लोई और पैटी के शेप में बना लें, बड़े साइज़ का टिक्की इस तरह से। अब ये टिक्की बन के रेडी हो गया। अब इस नाश्ते को बनाने के लिए एक छोटा सा पैन लेंगे और पैन को गर्म करके उसमें थोड़ा सा तेल डाल देंगे। अब इसमें सूजी और पोहा के घोल को डाल देंगे, इस तरह से डाल देना है। दो चम्मच के करीब डालेंगे और इस तरह से चम्मच से फैला देंगे। अब इसमें जो हमने आलू का पैटी बना के रखा है, इस तरह से पैटी को डाल देंगे और ऊपर से फिर घोल से कवर कर देंगे अच्छी तरह से। बस सिर्फ पैटी को ही कवर करना है कि पलटे तो चिपके नहीं पैन में। अब एक चम्मच लें और चम्मच से इस तरह से हल्के हल्के हाथ से फैला दें। बस अब गैस का फ्लेम मीडियम कर दें, मीडियम फ्लेम में सीखने के लिए छोड़ देते हैं। अभी ऊपर का लेयर सूख चुका है, अब इसे हम पलट लेते हैं। अब आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आया है, एकदम ब्राउन, एकदम क्रिस्पी दिख रहा है। अब दूसरे साइड भी हम सेम तरीके से सेक लेंगे। अब ये दोनों साइड से अच्छी तरह से सीख चुका है, अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। अब ये चटपटा सा नाश्ता बन के रेडी हो गया, एकदम सुपर क्रिस्पी बन के रेडी हुआ है और काफ़ी कम तेल में। अब मैं आपको ये कट करके दिखाती हूँ कि ये कितना ज़्यादा अच्छा बना है, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम फ्लफी सॉफ्ट बन के रेडी हुआ है। अब चारों साइड से पूरी अच्छी तरह से मसाला भी फैला हुआ है और एकदम कम तेल में बना है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।